तो फरवरी सेकेंड वीक, मतलब सेकेंड वाला जो वीडियो है अपना 15 से 29 फरवरी के बीच में current affairs, geography और environment के सारे डेट वाइज। और जो पहली बार जुड़ रहे हैं, पिछले सारी क्लासेस की लिंक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। साल भर से हम लोग चीज़ों को कवर कर रहे हैं, तो एक बार आप सारे current affairs भी पढ़ सकते हैं। काम की चीज़ें पढ़ाऊँगा with proper explanation, mains analysis के साथ भी और प्रीलिम्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी, और आखिरी में places in news भी हैं। सबसे पहली चीज़ कि वर्ल्ड्स माइग्रेटरी स्पीशीज़ रिपोर्ट। देखो अभी क्या हुआ है कि एग्ज़ाम के जस्ट पहले आप ये इमेजिन करके चलना कि अपने आ, कुछ समय में आ, जो स्पीशीज़ हैं, जो बर्ड्स हैं, स्पेशली पक्षियों को लेकर काफ़ी चर्चा चल रही है। तो मान के चलो यहाँ से एक क्वेश्चन तो एक्सपेक्टेड है। सो वर्ल्ड्स की जो माइग्रेटरी स्पीशीज़ होती हैं कि मतलब कोई एक स्पीशीज़ स्पेशली बर्ड्स साइबेरिया से इंडिया आ रहा है, तो उससे रिपोर्ट, उससे रिलेटेड एक रिपोर्ट जो है जारी की गई है। अब ये किसके द्वारा, तो ये कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीशीज़ के द्वारा जारी की गई है। अब इसमें ये बात, एक तो सबसे पहली बात आई है कि कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं है, मतलब एक तो नेगेटिव एस्पेक्ट याद रखना इसका कि माइग्रेटरी स्पीशीज़ जो है डिक्लाइन हो रही हैं, कि जो पहले बड़ी मात्रा में हमें दिखती थी वो कम हो गई हैं। उसके बाद में जिसमें फिशेस जो हैं, मछलियाँ जो हैं, वो एक्सटिंक्शन रिस्क, मतलब एक तरह से कि वो बिल्कुल विलुप्त होने की स्थिति में आ गई हैं। अब क्या है इसका कारण, तो ये जो नेचुरल रिसोर्सेज है, उनका जो घर है, हैबिटेट है, जो आवास है पर्यावरण वाला, उसका ओवर एक्सप्लॉयटेशन ही एक सबसे बड़ा कारण है, ठीक है। बाकी तो climate change और वगैरह ये सब, तो ये चीज़ आप मेंस में यूज़ कर सकते हो कि इस रिपोर्ट के द्वारा जो है ये चीज़ बता रहे हैं हम लोग, तो climate change का तो क्वेश्चन आता ही रहता है, तो वहाँ एक इम्पैक्ट में हम लोग को ये यूज़ हो जाएगा। मतलब देखो कहीं किताब में सब चीज़ लिखी नहीं होती, तुम्हें अपना नॉलेज को यूज़ करना होगा, तो ये चीज़ तुम एटलीस्ट ये कीवर्ड्स 3 से 4 पॉइंट अपने मेंस में यूज़ कर सकते हो। अब इन्होंने इस रिपोर्ट में ये चीज़ भी बताया कि भाई कैसे करें हम, तो हम जो इलीगल अनसस्टेनेबल हंटिंग है, जो अधारणीय एक तरह से मतलब आ, आ, शिकार कर लेना है, उसके बाद में इलीगल तरीके से सब शिकार करते हैं, फिर हमें जो है ऐसे हैबिटेट्स को जो क्रिटिकल हैं उनको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, उनको कनेक्ट करना पड़ेगा प्रॉपर। उसके बाद में climate change, पॉल्यूशन वगैरह इन सब चीज़ों, तो ये ज्ञान वाली बातें भी आप कीवर्ड्स देख सकते हो, ये कई बार जो है मेंस में बहुत काम आते हैं। तो ये बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं, प्लीज़ इसको आप नोट डाउन कर लेना। आगे बढ़ेंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी आई है, वर्ल्ड मैप तो तुमने देखा ही होगा, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये अफ्रीका, यूरोप, यहाँ से एक बहुत महत्वपूर्ण एक आ, समुद्री जलधारा है जिसका नाम है गल्फ स्ट्रीम। ऐसा माना जा रहा है कि जो गल्फ स्ट्रीम है वो कोलैप्स कर सकती है, मतलब वो कमज़ोर पड़ सकती है। भाई सीधी सी कहानी है, पोलर एरिया है ये, ठंडा क्षेत्र है ना ग्रीनलैंड वगैरह ये, तो ठंडा पानी का स्वभाव क्या होता है कि वो थोड़ा भारी हो जाए, नीचे बैठ जाए, नीचे बैठेगा, ये पानी गर्म रहता है तो ऊपर रहता है, तो पानी यहाँ का लेवल हाई है, यहाँ का लेवल लो है, तो हाई से लेवल लो की तरफ बहुत तेज़ी से पानी बहता है। तो ये डिफरेंस है भाई, पानी कब बहेगा, जब एक स्लोप मिलेगा उसको। तो गल्फ स्ट्रीम जहाँ पर है वहाँ वाटर का लेवल अप है, और यहाँ पर पोलर एरिया में पानी ठंडा है तो वाटर का लेवल डाउन है।
तो इसके कारण अब तक जो है पानी तो बहता रहता था, लेकिन अब चिंता ये जता रही है कि बढ़ते climate change, ग्लोबल वार्मिंग, यदि पानी ज़्यादा गर्म होने लगा, धरती गर्म होने लगी, तो ये पोलर एरिया का वाटर भी गर्म होगा। पोलर एरिया का वाटर गर्म रहा तो वो नीचे जाना बंद हो जाएगा, मतलब ठंडा पानी कम रहेगा तो नीचे धसेगा कम, सिंक कम होगा, तो लेवल जो है ग्रेडियंट इसके बीच में कम हो गया। और यदि ऐसा हो गया तो गल्फ स्ट्रीम चलना बंद हो जाएगी। मतलब सीधी सी बात है कि मैं यहाँ लिख देता हूँ आपको कनेक्शन कि जो पोलर एरिया है वहाँ पर यदि वाटर वार्म रहा तो लेवल जो है वाटर का अप हो जाएगा, ऊपर उठ जाएगा, पानी ऊपर उठेगा। पानी ऊपर है और यहाँ का भी ऊपर है तो दोनों ऊपर ऊपर पानी कैसे चलेंगे, मतलब गल्फ स्ट्रीम कोलैप्स हो सकती है climate change से। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान। अब गल्फ स्ट्रीम वाले सर हो जाने दो ना, क्या दिक्कत है, नहीं नहीं, यदि ये चीज़ हो गई तो फिर तो बहुत बड़ी समस्या आ जाएगी। क्यों? क्योंकि ये जो है एनर्जी को ट्रांसपोर्ट करती है एक से, जैसे पानी जब जाता है तो उसके साथ एयर का कंपोनेंट भी फ्लो कर रहा होता है, मतलब एयर जैसा पानी वैसे ही एयर भी होती है, तो एनर्जी ट्रांसपोर्टेशन में पोलर से इक्वेटर, इक्वेटर से पोलर रीजन में ये ट्रांसपोर्ट करने में बहुत मदद करता है। अब यही चीज़ बंद हो जाएगी तो कैसे काम बनेगा, साइक्लोनिक सिस्टम डिस्टर्ब हो सकते हैं, वेदर फिनोमिना डिस्टर्ब हो सकते हैं, बहुत सारे इशूज़ क्रिएट हो सकते हैं। सो, अब कल को स्टेटमेंट में प्रीलिम्स में आ सकता है कि ग्लोबल वार्मिंग से ओशन करेंट्स में इम्पैक्ट आ सकता है क्या, इस तरह से थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए। बाकी तो जो ज्ञान की बातें थी वो मैंने आपको बता दी कि पावरफुल ओशियन करंट है अटलांटिक ओशन में, गल्फ ऑफ मैक्सिको, इसे हम लोग अभी गर्म ओशियन करंट है तो यूरोप का ब्लैंकेट भी कहते हैं, ये सारी चीज़ें अपने को पता है। क्लाइमेट का रेगुलेशन कर रही है ये, कई बार हम देखें यदि एक्सट्रीम वेदर पैटर्न्स जो है जनरेट हो सकते हैं, हरिकेन्स जनरेट हो सकते हैं यदि ज़्यादा गर्म हुआ तो ये सारी चीज़ें, तो बहुत सारी चीज़ें। इसके बाद में ये फास्ट रूट भी प्रोवाइड करती है, जहाज़ इसकी मदद से आगे तेज़ी से चला जाता है, तो इसके अपने फ़ायदे भी हैं, ठीक है। तो होप कि मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अपनी ये जो कहानी थी वो ये थी कि भाई स्टडी ये चीज़ कह रही है कि कोलैप्स करने की, मतलब कार्बन एमिशन यदि नहीं रोका गया और climate change, ग्लोबल वार्मिंग को नहीं रोका गया तो ये समस्याएं बढ़ेंगी। ये तो पता ही होगा आपको, एक से तीन मार्च के बीच में Unacademy ने आप लोगों को फ्री एक्सेस दे दिया है प्लस सब्सक्रिप्शंस का। सात दिन का आप ट्रायल लीजिए, एक से तीन के बीच में रजिस्ट्रेशन करना होगा, लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन ध्यान रहे यदि पहले आप ट्रायल ले चुके हैं तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। सो नए लर्नर्स के लिए स्पेशली ये अनुभव करने का मौका है। बाकी तो आप हर विषय के लिए सब्जेक्ट एक्सपर्ट आपके पास आपके लिए अवेलेबल है Unacademy पर। कंप्लीट UPSC का गाइडेंस ले सकते हैं, फुल कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं और अच्छे से, मतलब मेरी क्लास में तो तुम याद ही कर लोगे हर चीज़। खैर मेरा कोड सबको पता है S G Y T one zero, इसका इस्तेमाल करें और सब्सक्रिप्शन लें। आगे बढ़ेंगे, कुछ बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी न्यूज़ में थी, जैसे चेंगलापेट फॉरेस्ट नहीं पता होता कहाँ है, वेदांथंगल बर्ड सेंचुरी नहीं पता होता कहाँ है, लेकिन अब हम चलेंगे वहाँ पर। एक्चुअल में एक इन्वेजिव वीड, एक आक्रामक प्रजाति आ गई है, कस्कुटा डोडर। अब इतने ज़्यादा हो गई है कि बहुत ज़्यादा वहाँ पर खतरा बढ़ चुका है। अब ये है क्या, तो कई बार आपने देखा होगा ये चीज़ पेड़ों के ऊपर लगी जाती है। जी हाँ, कई लोग इसको अमरवेल वगैरह इस तरह की बेल्स कई बार आपने देखी होंगी कि जो पैरासाइट रूप दिखाती है, जो परजीविता वाला रूप दिखाती है कि मतलब इस पर डिपेंडेंट है। तो ये नॉर्थ अमेरिका इसका नेटिव ओरिजिन है। अब ये इतनी ज़्यादा जो है ये बहुत ज़्यादा तरीके से मतलब पेड़ पर आ जाती है कि कई बार जो है वो पेड़ भी सदमे में आ जाता है कि भाई ये क्या हो गया।
सो, एक तरह से होलो पैरासिटिक प्लांट कहते हैं, मतलब इसका मतलब ये होता है, देखो एक कीवर्ड है यहाँ पर अपने लिए Environment के लिए, होलो पैरासाइटिक। होलो पैरासाइटिक मतलब जिनको फोटोसिंथेसिस की ज़रूरत नहीं होती और ये सिर्फ होस्ट प्लांट पर रहती हैं सर्वाइव करने के लिए। तो ये oil seed, pulses, fodder crop सब, सब कुछ जो है आंध्र प्रदेश वगैरह के रीजन में, छत्तीसगढ़, उड़ीसा वगैरह, ये बहुत सारे क्षेत्रों में इससे प्रभावित हुआ है। और ये नॉक्सियस वीड है 25 देशों में, तो ये मतलब हानिकारक है। इट मीन्स दैट जब वहाँ पहुँचती हैं वहाँ सब कुछ नहीं लग पाता। तो इस क्षेत्र में बड़ी समस्या है। तो कस्कुटा डॉडर के बारे में पता रखना आपको ज़रूरी है कि नॉर्थ अमेरिका का है। <coughs> वेदांत हंगल बर्ड सेंचुरी भी क्वेश्चन आ सकता है। सो वेदांत हंगल बर्ड सेंचुरी आपको पता होना चाहिए, ये हम लोगों को मालूम है कि ये रामसार साइट में भी हम लोग पढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट बायोडाइवर्सिटी एरिया भी है, तमिलनाडु में है, रामसार साइट है। ब्लैक हेडेड इबिस बर्ड है भैया, ये स्पून बिल बर्ड है, ब्लैक क्राउन नाइट हेरॉन ये भी बर्ड्स है, पेंटेड स्टॉर्क वो बगुले जैसा दिखेगा आपको। तो ये ऐसी कुछ स्पीशीज़ हैं, पर ये थोड़ा सा बेसिक है, याद रखना, काम की चीज़ें हैं, कहाँ पर क्या है, ठीक है। और ये कस्कुटा डॉडर क्या होता है ये भी पता लग गया अब आपको, नहीं तो आधे टाइम पता ही नहीं चल रहा है। स्पेशली हिंदी मीडियम वाले छात्रों को बहुत परेशानी होती है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना भैया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, डायरेक्ट सवाल आ सकता है, नोखरा सोलर प्रोजेक्ट कहाँ है? तो राजस्थान में आपको दिखाई दे रहा है ये नोखरा सोलर पावर प्रोजेक्ट, कहाँ कल पूछे, बीकानेर वाले रीजन में, याद रखना है अपने को। जी सर, ग्रीन पावर बनाएगा, ऑफकोर्स सोलर एनर्जी तो ग्रीन टेक्नोलॉजी आपको दिख रही है, एनर्जी ऊर्जा सब कुछ ठीक है, और मंत्रालय आपको सबको पता है, बेसिक आइडिया आपको इसका याद रखना है। इसके बाद में अभी जो है micro food processing enterprises scheme है, उसमें फॉर्मलाइजेशन हो गया है, मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि, अ, क्रेडिट लिंक सब्सिडी वगैरह भी अब मिल जाएगी, और लगभग 35% of the eligible project cost, और इसका लगभग लगभग 10 लाख तक आप मान सकते हो। तो एक ये थोड़ा सा आप लोग याद रखना, प्रीलिम्स स्टेटमेंट में काम आ सकता है कि जो सूक्ष्म खाद्य, अ, प्रसंस्करण उद्योग हैं उनके लिए ये एक स्कीम आई है जहाँ पर credit link subsidy at 35% of the eligible project cost with a ceiling of, ये थोड़ा सा काम की चीज़ याद रखना, पुरानी स्कीम है लेकिन इसको अभी जो है फॉर्मलाइजेशन किया हुआ है, तो थोड़ा सा चर्चा में थी। <coughs> सॉरी। इसके बाद में अगली है, ये मेंस, अ, ओरिएंटेड टॉपिक है, pollution caused by plastic report by public account committee. देखो कई बार रिपोर्ट्स इसलिए काम आ जाती हैं क्योंकि हमें उससे एक तो जो एक्चुअल सिनेरियो वो समझ आ जाता है कि भाई कहाँ जा रही हैं चीज़ें, एटलीस्ट समझ में तो आए। तो सबसे पहली चीज़ तो कंपेरेटिवली जो यूटिलाइज प्लास्टिक वेस्ट है वो इतना ज़्यादा है कि सीधा वाटर सॉइल इनको सबको इम्पैक्ट कर रहा है। जी हाँ। उसके बाद में ये जो प्लास्टिक वेस्ट है वो बड़ा कंपेरेटिवली काफ़ी ज़्यादा बड़ी मात्रा में बड़ा है, इसका भी अपने पास एक डेटा होना चाहिए एटलीस्ट, ताकि आप मेंस आंसर राइटिंग में इस चीज़ की समस्या बताओ तो शुरू कर सकते हो with the help of fact. Fact वो चीज़ होती है जो कि आपकी बातों में दम लाती है। जब आप आंसर राइटिंग लिखोगे तो जो चीज़ आप लिख रहे हो उस चीज़ को प्रूव कर सकते हो, ठीक है। गवर्नमेंट इशूज़ के साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स हैं 2016 के, उसके साथ उतना ज़्यादा मतलब असर देखने को नहीं मिल रहा हमें। और specially regarding to the extended producer responsibility. Extended producer responsibility का मतलब जो है कि जो उत्पादक है उसकी अपनी एक जिम्मेदारी थी कि जैसे मान लो कोई कंपनी कोई प्रोडक्ट बनाती है, अब वो जब वेस्ट हो जाता है तो वो कंपनी वापस लेगी एटलीस्ट। जैसे मोबाइल फ़ोन है तो वेस्ट होने के बाद ई वेस्ट जनरेट कर लेते हैं, तो भाई कंपनी को वापस भी लेना चाहिए वो फ़ोन जो वेस्ट हो चुके हैं, ताकि रिसाइकल करके काम की चीज़ें यूज़ कर सकें और एटलीस्ट कहीं इनफॉर्मल चैनल्स में जाके वो यहाँ वहाँ कुछ तस्करी ना हो रही हो, पता लगे कहीं और जाके जो है वो डंप हो रहा हो। तो जो जिन्होंने जो मटेरियल बना रहे हैं प्रोड्यूसर, उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। फिर उसके बाद में वेस्ट जनरेशन वगैरह जो है उसका एक प्रॉपर कलेक्शन सेग्रीगेशन कोई मेथड इतना ज़्यादा हमें दिख नहीं रहा है। रिकमेंडेशन क्या है, तो जो चीज़ समस्या है उसी चीज़ को आप, ये मेंस आंसर राइटिंग का बहुत बढ़िया कंटेंट बन सकता है आपके लिए कि एक डेटा मतलब ऑनलाइन डेटा, एक मतलब नेशनल डैशबोर्ड, एक proof of photo, GPS location के साथ सारी चीज़ें रिपोर्टिंग हो, कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी जो है वो बनाई जाए, पेनाल्टीज़ के बारे में काफ़ी स्ट्रिक्टली बात की जाए, ठीक है, वेस्ट पिकर्स को जो है बेहतर रूप से ऑब्जर्व किया जाए और उसके साथ साथ उनको एक प्रॉपर फॉर्मलाइज चैनल में रखा जाए। इसके साथ साथ global treaty for legally binding plastic controls, मतलब ऑफ कोर्स सिर्फ एक देश काम नहीं करेगा, आपको सबको यहाँ पर साथ में आना पड़ेगा। तो सारी चीज़ें यदि फॉर्मल तरीके से पहुँचेंगी तो बहुत कुछ हो सकता है। तो ये अच्छा कंटेंट है, प्लीज़ आप इस चीज़ को नोट डाउन कर लेना, कई बार इतनी चीज़ें एक साथ मिलती नहीं हैं। Next one, Melghat tiger reserve news में था। मेलघाट टाइगर रिजर्व हमें जाना पड़ेगा महाराष्ट्र में। मेलघाट <coughs> टाइगर रिजर्व के पास में आपको यहाँ एक नेशनल पार्क मिलता है, सबसे पहले तो वो याद रखना है, गुगामल नेशनल पार्क। तो इसके साथ ये मैच द कॉलम आ सकता है, ठीक है। और शुरुआत के जो टाइगर रिजर्व्स नोटिफाइड हुए थे उनमें से ये एक है, अमरावती का क्षेत्र है, सतपुड़ा मैकाल वाला रीजन है। सतपुड़ा ये आपको पर्वत श्रेणी सतपुड़ा वाला रीजन मिलेगा आपको। अब ये भारत का पेनिनसुलर एरिया, मतलब यहाँ पे अपने को ड्राई डेसिडियस याद रखना है, शुष्कता वाले वन मिलते हैं क्योंकि एवरग्रीन तो सिर्फ यहाँ मिलेंगे, वेस्टर्न घाट में, अंडमान निकोबार में और नॉर्थ ईस्ट में, बाकी सब ये सूखे चलने दो पतझड़ वाले। तापी रिवर देखने को मिलेगी आपको, तापी बोलते हैं, ताप्ती बोलते हैं, तापी बोल सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं। गाविलगढ़, गाविलगढ़ हिल्स भी यहाँ पर आपको हम पढ़ते ही हैं मैपिंग में। बाकी तो टीक हो गया, उसके बाद में अलग अलग बैम्बू वगैरह की कहानी हो गई, अलग अलग प्रकार के, ठीक है। तो ये नॉर्मली आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी तो टाइगर वगैरह के साथ जो सबसे कॉमन एनिमल्स हैं, इंडियन गौर, लेपर्ड, नीलगाय वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। सो इसकी लोकेशन अच्छे से पढ़ लेना। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ अब मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, प्लीज़ फोकस करना। फोर्टीनथ कॉन्फ्रेंस हुई थी, जैसे climate change की कॉन्फ्रेंस होती है वैसे माइग्रेटरी जो स्पीशीज़ होती हैं उनके लिए भी हमने कन्वेंशन बनाया हुआ है। भाई हर चीज़ जैसे भी पॉल्यूशन देख रहे थे हम, हर चीज़ में क्या होता है कि एक कम से कम सभी लोगों को साथ में आना चाहिए।
ग्लोबली हमको एफर्ट लगाने पड़ेंगे। तो अभी हम लोग माइग्रेटरी स्पीशीज़ को लेकर जो है हमने कन्वेंशन बनाया था, तो इनको इसकी जो है उज़्बेकिस्तान में मीटिंग हुई है स्टेट पीसीएस के लिए, एक तो क्वेश्चन आ सकता है, बारह सत्रह फरवरी के बीच की कहानी थी। उसके बाद में क्या-क्या चीज़ें हुई, तो सबसे पहली चीज़ तो ये शुरुआत तो 1972 स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस इसकी कहानी थी कि भैया वहीं जागरूक हुए थे हम लोग। उसके बाद में <clears throat> इसे बॉन कन्वेंशन भी हम लोग कहते हैं क्योंकि ये बॉन जर्मनी के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। 1983 के बाद ये धीरे-धीरे काफ़ी ज़्यादा उसमें चर्चा में आ गई थी। उदा मेन उद्देश्य क्या रहेगा इन सब चीज़ों का कि हम लोग जो माइग्रेटरी स्पीशीज़ हैं, तो एटलीस्ट याद रखो बॉन कन्वेंशन का संबंध माइग्रेटरी स्पीशीज़ से है, ठीक है। इसके बाद में इसमें अपेंडिक्स दो हैं जिसमें हम लोग जो <clears throat> माइग्रेटरी स्पीशीज़ स्पेशली जो इंडेंजर्ड हैं और जिनके बीच में एग्रीमेंट्स हुए हैं देशों के बीच में, उनकी एक लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अपेंडिक्स वन अपेंडिक्स टू का मतलब अलग-अलग सेक्शंस होते हैं जिसमें स्पीशीज़ रखी हुई रहती है और सब स्पीशीज़ का अपना एक प्रावधान होता है कि भाई किसको कितना जो है महत्व देना है। इंडिया और भारत के इंडिया और सीएमएस के बारे में बात करें तो हम लोग भी शुरुआत से ही जुड़े हुए हैं और उसके बाद में बहुत सारी सेवरल जो माइग्रेटरी स्पीशीज़ होती हैं उसको भारत ध्यान रखता है, जैसे साइबेरियन क्रेन हो गया, मरीन टर्टल्स हो गए, डुगोंग्स हो गए, ठीक है। इसके बाद में लास्ट जो थर्टीन थी इंडिया ने इसको जो है होस्ट भी किया था गांधीनगर गुजरात में, तो ये चीज़ भी अपने को ध्यान रख सकते हैं, एक स्टेटमेंट यहाँ भी बन सकता है। अब क्या-क्या हुआ इस बार वो थोड़ा सा समझ लेते हैं। इसका स्लोगन था नेचर नोज नो बॉर्डर। सही बात है भाई, प्रकृति के लिए तुम कौन सा जो है बॉर्डर बनाओगे, पक्षी जा रहा है जाने दो, उसका ध्यान रखो कौन सा हैबिटेट है, बेसिक चीज़। समरकंद स्ट्रेटेजिक प्लान, ये शब्द भी आ सकता है कि ये शब्द एक्चुअल में कहाँ पर फेमस हुआ, तो कन्वेंशन में हुआ स्पेशली माइग्रेटरी स्पीशीज़ के उसमें, ठीक है, ध्यान रखना, बॉन कन्वेंशन से संबंधित है। अब ये भी लोग इंस्पायर यदि हम बात करें तो जो ऑलरेडी बायोडाइवर्सिटी का फ्रेमवर्क था हमारा कमिंग मॉन्ट्रियल ग्लोबल, उसके, उससे एक तरह से आप कह सकते हो कि उसके साथ भी ये जुड़ा हुआ है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इसमें बहुत सारी बातें हुई हाईलाइट में, जैसे हम बात करें कि ओवरऑल पार्टीज़ जो थी, मतलब जो स्पीशीज़ संभालने का काम कर रही हैं, स्पेशली जो देश हैं जिन्होंने साइन किया हुआ है, चौदह ऐसी माइग्रेटरी स्पीशीज़ के बारे में इन्होंने जो है एग्री किया है, जिसमें यूरेशियन लिंक्स है, पेरुवियन पेलिकन्स हैं, पलास कैट है, ये इस तरह की कुछ स्पीशीज़। तो ज़्यादा अपने को इसमें परेशान नहीं होना, लेकिन एक बात याद रखना है कि इन्होंने माइग्रेटरी स्पीशीज़ पर एक तरह से <clears throat> प्रपोजल बनाया ताकि कंजर्वेशन हो सके, तो उसको इन्होंने एग्री किया है। इसके बाद में सेंट्रल एशियन फ्लाई अवे, ये एक एग्रीमेंट हुआ है, ये डायरेक्ट कीवर्ड एग्जाम में आ सकता है। जी हाँ, इसमें इंडिया भी शामिल है। इट्स लाइक अ एक छेद, एक रास्ता, उस बीच में कौन-कौन से देश आ रहे हैं, उस रास्ते में कौन-कौन से देश आ रहे हैं, उन पर हम लोगों को संभालना, उन, उन देशों पर काम करना है, उन, क्योंकि वहीं पर उनके हैबिटेट हैं। <clears throat> Action for African Eurasian migratory जो लैंड बर्ड्स हैं, अफ्रीकन और यूरेशियन, अफ्रीका और यूरेशियन के बीच में जो माइग्रेशन हो रहा है उस पर काम करना है। ग्रेट बस्टर्ड, जो एक तरह से आप कह सकते हो कि बर्ड्स हैं, ऑफ कोर्स हमें पता है राजस्थान में है, काफ़ी ज़्यादा समस्या है, तो उसको भी थोड़ा सा जो है ध्यान रखना है। जगुआर इनिशिएटिव भी इस पर काम किया गया है। इसके बाद में central Asian mammal initiative, direct सवाल, डायरेक्ट कि भैया किस में हुआ है ये, किसके तहत हुआ है, तो अपने को याद रखना है बॉन कन्वेंशन। जो उसके बाद में इंसेक्टिवोरस एनिमल पॉपुलेशंस हैं, जी सर, आ, उन पर भी हमें काम करना है। इंसेक्टिवोरस कीटभक्षी जो होते हैं, ठीक है। Global guidelines on light pollution and how it contributes to the death of millions of bird. इसमें लाइट पोल्यूशन के बारे में बात करिए। लाइट पोल्यूशन मतलब जो हम रात में, अब आपने देखा होगा पहले तो हमें खूब तारामंडल दिखता था, तारे दिखाई देते थे, लेकिन अब इतना ज़्यादा लाइट हो गया, इतनी इलेक्ट्रिसिटी, मतलब रात में जो है शहर का बढ़ना, अर्बनाइजेशन, तो इनको कई बार जो है पाथ समझ नहीं आते बर्ड्स को। उसके बाद में कई बार जो है उनका ओवरऑल जो साइकिल है, बायोलॉजिकल क्लॉक है, वो डिस्टर्ब हो रहा है, तो बहुत सारी समस्याएँ हैं इसके लिए। और बाकी एक्वेटिक स्पीशीज़ को लेकर भी बात करी है, जिसमें Atlantic humpback dolphin, hawksbill turtle और एंजल शार्क, इस पर जो है ध्यान रखना है। ध्यान रखें कौन-कौन शामिल किया गया है मरीन एक्वेटिक स्पीशीज़ में, जिस पे ये लोग ध्यान दे रहे हैं, देने वाले हैं, जिसमें अटलांटिक डॉल्फिन है, हॉक्सबिल टर्टल है और एंजल शार्क है, ठीक है। हॉक्सबिल टर्टल आगे भी पढ़ेंगे हम। नेक्स्ट टॉपिक है रिप करंट क्या होता है। भाई रिप करंट को समझना थोड़ा सा ध्यान रखो, ये कई बार तुमने देखा है लेकिन आ, रील में ही समय चला गया छपक छपक में, लेकिन छपक को ऑब्जर्व ही नहीं कर पाए तुम क्या था। हुआ कुछ नहीं, पानी आया समुद्र के किनारे, अब वो जब लैंड मास है, जैसे ये समुद्र का किनारा होता है, ये देखो ये हेडलैंड्स कहते हैं हम लोग इनको, अब इनसे पानी टकरा के जो वापस लौटता है, तो जो वो लौटने वाला जो करंट है उसको हम कई बार रिप करंट भी कहते हैं, ठीक है। तो देखो rip current is a strong flow of water running from a beach back to open sea, beach से वापस ओपन सी की तरफ जो जाता है, that is the rip current. ये कभी प्रीलिम्स में एक स्टेटमेंट में आ जाएगा तो भी ढूंढेंगे हम लोग क्या है भाई, जब पानी आकर टकरा के छपक करके वापस जा रहा है, ऐसे याद रखो। They are formed by beaches topography, जिसमें भाई किस तरह से जो है, अ, बीच टोपोग्राफी उस पर ये निर्भर करेगा। Dunes, marshes, they can occur in areas, hard bottom, rocky, soft bottom और ये बीचेस टोपोग्राफी, ये सब कुछ अपने को याद रखना है। मुझे पता है कि Current Affairs को पूरा पढ़ना हिम्मत वाली बात है, लेकिन ठीक है, मतलब पढ़ना चाहिए आप लोगों को। तो international single species, uh, action plan, ये भी एक आ सकता है कि किसके तहत आया है, तो ये वही वाटर बर्ड्स, अ, एग्रीमेंट बना है किस चीज़ को, African Eurasian migratory water birds को कंजर्व करने के लिए। ओवरऑल हम ये सोच रहे हैं कि जो वाटर बर्ड्स हैं उनके लिए एक बहुत बेहतर स्थिति हो जाए, एक अच्छी जगह बने रह सके। हॉक्सबिल सी टर्टल अभी था, याद रखना है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है प्रभु, ये अच्छे से इंपॉर्टेंट याद रखना है, ये भारत में भी आ जाता है, ठीक है, तो ध्यान रखना। इसके बाद में primary found in tropical sub tropical water, कल को ये मत कहना कि पोलर एरिया में नहीं, तो वहाँ एक स्टेटमेंट गलत कराया आपने, जी हाँ। इसके बाद में फीमेल जो हैं वो करीब करीब, अ, 20 से 30 साल तक ओल्ड और nest on sandy beaches, laying clutches of eggs every 2 to 4 year. ये बेसिक इसके बारे में जानकारी, जैसे एलिफेंट का एक दो बार एग्जाम में पूछ लिया इन्होंने, तो ये जानकारी इनके बारे में पूछ सकते हैं वो लोग, तो थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। फिर जो अभी हम बात कर रहे थे African Eurasian migratory water birds का एग्रीमेंट हुआ है, तो अपने को पता होना चाहिए कि एक इंटरनेशनल ट्रीटी है ताकि उनका हम कंजर्व कर सकें। किसके तहत है, तो देखो इसमें कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज़ लिखा हुआ है, ध्यान से देखें, दिखा। और साथ में कौन संभालेगा, United Nation Environment Programme. This is the most important line जो एग्जाम में आ सकती है भैया, ध्यान रखना। अफ्रीकन यूरेशियन माइग्रेटरी कौन संभाल रहा है, ठीक है। उसके बाद में इसमें अलग-अलग इसके स्ट्रक्चर्स हैं एग्रीमेंट में, meeting of the parties, standing committee, technical committee, जो सब इनका ध्यान रखेगी। तो ये इस तरह के टर्मिनोलॉजीज अब आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि न्यूज़पेपर में आएगा। जब भी ये कुछ डिसीजन लेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि यार ये इसके तहत है और ये इसके तहत है। इसके तहत, इसके तहत का मतलब convention of African migratory, African Eurasian migratory water birds, जो कि कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज़ के तहत आता है। कन्वेंशन मतलब एक तरह से सब लोग जहाँ पर इकट्ठे हो रहे हों और इकट्ठे होकर इन्होंने कोई निर्णय लिया हो, एक लीगली बाइंडिंग एक एग्रीमेंट की तरफ चले गए हैं। पोनमुडी हिल्स डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, तो पोनमुडी फ्रॉग, पोनमुडी हिल्स, तो पोनमुडी रीजन में डेम्स फ्लाई, बहुत सारी चीज़ें जो है, डेमसेल फ्लाई जो है, बहुत सारी ऐसी न्यूज़ आती रहती है। तो पोनमुडी सबसे पहले इसका मतलब गोल्डन हिल है, केरला में आपको मिलेगा, वेस्टर्न घाट का हिस्सा है, <clears throat> थोड़ा सा बॉर्डर पर जो अगस्त्य मलाई है नीचे, उसके क्षेत्र में ये आता है। अगस्त्य मलाई पर्वत तुम्हें वैसे भी पता है, बॉर्डर पर दिखेगा, पड़ते इस साइड तमिलनाडु की तरफ है, लेकिन उसको हम लोग इधर बॉर्डर पर है, तो ये याद रखना। ये क्या टाइगर रिजर्व है क्या, ये बताओ मुझे आप। इसके बाद में बाकी तो ये डेमसेल फ्लाई को याद रखना है, इसको हम बैम्बू टेल वगैरह भी कह रहे हैं, बैम्बू टेल ग्रुप का है ये, और I U C N red list के अकॉर्डिंग ये एक तरह से नियर थ्रेटेंड है, लेकिन ध्यान रखना वेस्टर्न घाट का एंडेमिक है, ये काम की चीज़ है। नीलगिरी हिल्स, शरावती वैली वगैरह में मिल जाएगा, मतलब कर्नाटक के रीजन में मिल जाएगा ये, ठीक है। नेक्स्ट वन एक, अ, टॉपिक और आ सकता है, एनॉक्सिक, एनॉक्सिक मरीन, अ, बेसिन्स क्या होते हैं। तो भाई एनॉक्सिक का मतलब होता है जहाँ पर श्वसन ना हो, मतलब जहाँ पर ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी ना हो। तो कई बार क्या होता है कि ऊपर तो सनलाइट आ रहा है, फाइटोप्लैंक्टन्स आ रहे हैं, फाइटोप्लैंक्टन जैसे पेड़ पौधे हमारे लिए ऑक्सीजन कैसे बना रहे हैं, वैसे फाइटोप्लैंक्टन्स वगैरह के कारण और डिजॉल्व ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर के कारण ऊपर तो रहेगा, मतलब सी ओ टू वगैरह सब आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। लेकिन जितना आप गहराई में जाते हो कई बार उतनी जो है आपको, आ, ऑक्सीजन की कमी देखने को मिल जाती है। वो कई बार क्यों होता है ऐसा, एक तो बहुत सारे जो छोटे-छोटे माइक्रोब्स होते हैं वो जब डिकम्पोजिशन करते हैं, अपघटन करते हैं, जब खाना खा रहे होते हैं या एक तरह से ऑर्गेनिक मैटर को जब तोड़ रहे होते हैं, अपघटन कर रहे होते हैं, उस दौरान ऑक्सीजन कंज्यूम कर लेते हैं। तो जितना डिकम्पोजिशन होता है उतना ऑक्सीजन कंज्यूम करते हैं ये। तो कई बार ऑक्सीजन की कमी जब हो जाती है तो पानी का वो क्षेत्र जहाँ पर ऑक्सीजन की कमी है वो कई बार एनॉक्सिक मरीन बेसिन्स भी बन जाते हैं।
यहाँ पर ज़्यादा एनिमल सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, उसके बाद में माइक्रोब ज़्यादा पाए जाते हैं, उसके बाद में आप ये कह सकते हो कि आ, ये आप बोल सकते हो यहाँ पर कंपेरेटिवली सी ओ टू या कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, कार्बन सिंक ज़्यादा हो आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जहाँ पर ऑक्सीजन ना हो, इसमें ब्लैक सी काफ़ी ज़्यादा बड़े मात्रा में देखने को मिलेगा, बाल्टिक सागर वगैरह में इसमें देखने को मिलेगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, ट्रिपल डिप लानीना, मैं कई बार इसको पढ़ा भी चुका हूँ, आप एक बार गूगल पे सर्च करें, मतलब यूट्यूब पे सर्च करेंगे मेरे नाम से तो आपको इसका वीडियो भी मिल जाएगा। तो ट्रिपल डिप का मतलब होता है तीन बार कंटिन्यू। लानीना में इतना ध्यान रखो कि इधर की विंड बहुत स्ट्रांग होती है, मतलब नॉर्थ ईस्ट जो ईस्टर्ली विंड होती है वो बहुत स्ट्रांग होंगी। भारत के नज़रिए से देखें तो ईस्टर्ली विंड समझते होंगे हम लोग, ये वाली जो ईस्टर्ली विंड है बहुत तेज़ी से, अब जब तक ये विंड तेज़ी से रहेंगी <clears throat> तो हो सकता है मानसून जो इधर से आ रहा है वो कई बार लेट आए, उतना स्ट्रांगली ना आ सके। तो एक तो मानसून का डिले होना, ठीक है, फिर पोल्यूशन, यहाँ वहाँ से और ज़्यादा पोल्यूशन आ गया दिल्ली की तरफ, दिल्ली से आगे राजस्थान गुजरात तक चला गया, क्योंकि ये विंड यदि एक्टिव रहेंगी तो उतना ही ज़्यादा जो है समस्या पैदा करेंगी। तो मैं यही समझाना चाहता हूँ कि मान लो ये दिल्ली, अभी तक दिल्ली में प्रदूषण देख रहे थे, उसका असर तुम्हें गुजरात राजस्थान हर जगह दिखाई दे सकता है। तो ये वही कह रहे हैं कि लानीना से कल को कोई बोले आपसे तो <clears throat> क्या-क्या चीज़ें चेंज हो सकती हैं, तो ये मैं वही बताने वाला था कि आप लोग देखेंगे कि दिल्ली में एक बार भले प्रदूषण थोड़ा सा तुम्हें कम दिखा, लेकिन वो मुंबई बेंगलोर ये इन सब क्षेत्रों में कंपेरेटिवली ज़्यादा देखने को मिल गया। <clears throat> इसके बाद जो पर्टिकुलेट मैटर था अक्टूबर से जनवरी के बीच में, ठीक है, तो इसका सीधा कनेक्शन लानीना से है। तो ऐसा कल को एग्जाम में स्टेटमेंट आता है कि लानीना के कारण जो है पोल्यूटेंट लेवल भी चेंज हो सकते हैं क्या? यस, बिल्कुल होंगे, जिसमें दिल्ली से राजस्थान गुजरात साउथ तक ये इसका असर देखने को हमें मिला। सो ट्रिपल डिप लानीना एक ऐसी प्रोसेस है। अब देखो लानीना और एल नीनो तो अलग कहानी हम पढ़ते ही हैं कि ओशियन का वाटर चेंज हो जाता है, बट ओशियन के वाटर से एयर में बदलाव आ रहा है और एयर का प्रेशर चेंज होगा तो विंड चेंज होगी। तो आप मान के चलना भी फिलहाल कि विंड सिस्टम जब नॉर्थ ईस्ट वाला ईस्टर्ली जब स्ट्रांग होता है तब लानीना आता है, और एल नीनो कब आता है? जब वो विंड वीक हो जाती है। तो तीन बार जब वो कंटिन्यू लानीना रहा लास्ट ईयर, जब अक्सर न्यूज़ में था ये, उस दौरान प्रदूषण पे काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ा था। <clears throat> चार एरियाज एग्जाम में आ सकता है कि चार एरियाज क्या हैं, हम तो कहेंगे फोर एरियाज, नहीं भाई, ब्रह्मपुत्र रिवर अपने को पता है, अब असम वाला एरिया जो तुम्हें मालूम है, तो ब्रह्मपुत्र रिवर वाले रीजन में जब नदियाँ सेडिमेंट लेके आती हैं तो वो सेडिमेंट से आइलैंड्स बन जाते हैं, ऐसे जैसे माजुली आइलैंड आपने सुना है। तो ब्रह्मपुत्र रिवर के क्षेत्र में जो आइलैंड्स हैं, रिवराइन आइलैंड्स नदी पर बंद, उनको हम चार रीजन्स कहते हैं। ये सब सिल्ट जो डिपॉजिट होती है, मिट्टी वगैरह जो डिपॉजिट है, उसको हम लोग कह रहे हैं। तो एक चीज़, ये चीज़ थोड़ी सी आप लोग याद रखना। देखो यहाँ पर फिर क्या लोग रह रहे हैं लेकिन लिमिटेड एक्सेस है, पुअर रोड्स हैं, हेल्थ केयर नहीं है, वाटर रिसोर्स उतना अच्छा नहीं है। अब लोग ज़मीन देख के तो रहना तो शुरू कर देते हैं, लेकिन बाकी सारी चीज़ें नहीं होती, बाढ़ आती है तो बहुत समस्या आती है। बहुत सारे कंसर्न को लेकर ये न्यूज़ में था।
आगे बढ़ेंगे, नेचुरल रबर के बारे में पता होना चाहिए अपने को। नेचुरल रबर जो है तो उसमें एक तो थाईलैंड, इंडोनेशिया, चाइना, इंडिया, ये कुछ रैंकिंग है जो आप याद रख सकते हो। रबर बोर्ड का हेडक्वार्टर ये याद रखना है, Kottayam Kerala, ministry of commerce के अंतर्गत आता है, रबर बोर्ड संभाल रहा है, बेसिक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। हमें बारिश ज़्यादा चाहिए, टेम्परेचर मतलब काफ़ी 200 सेंटीमीटर, टेम्परेचर भी हाई लगेगा, वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए और स्लाइटली एसिडिक की तरफ भी हम ले जा सकते हैं। दो एरिया हैं जहाँ पर रबर्स हम लोग देखते हैं, इधर वैसे तो केरला में सबसे ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, बेसिक नॉलेज याद होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे अब हम लोग, ग्रीन एनाकोंडा करके चर्चा में रहा है, लेकिन ग्रीन एनाकोंडा दो प्रकार के भी बोलते हैं हम, साउथ और नॉर्थ, अलग-अलग देश हैं। देखना चाहें तो इट्स ऑल अबाउट अवेयरनेस कि हमारा जो साउथ अमेरिका वाला पार्ट है उसमें कंपेरेटिवली अमेजोन के जंगलों में ज़्यादा मिलेगा आपको, ठीक है। इसकी एक बस इसको मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि ये एक तरह से एस्फिक्सिएट वाली, एक तरह से आप कह सकते हो कि एस्फिक्सिएट इस प्रोसेस के लिए बड़ा फेमस है। अब ये प्रक्रिया क्या है, तो कई बार आप देखते हो कि वो लपेट देता है किसी चीज़ को अपने भक्षण करने वाले को, तो उसकी श्वसन, उसकी सांस रुक जाती है। तो सांस रुकने वाली जो प्रोसेस है, मतलब कि कौन ऐसा जीव है जो सामने वाले उसकी सांस रोक सकता है, तो ये है, ठीक है। बाकी तो स्वेलो कर लेता है, अंदर चला जाता है। तो ये इस पॉइंट के लिए मेरे को पढ़ाना था आपको। ये थोड़ा सा डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए कंटेंट है आप लोगों के लिए कि फ्लड मैनेजमेंट और बॉर्डर एरिया प्रोग्राम, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसमें दो चीज़ों के बारे में बात करें, एक तो रिवर का मैनेजमेंट के बारे में भी बात करते हैं हम लोग, ठीक है। उसके बाद में बॉर्डर, ये फ्लड मैनेजमेंट भी हो रहा है, मतलब बाढ़ का जो है मैनेजमेंट वो भी कर रहे हैं हम लोग। अब इसमें सीधी सी कहानी है कि जो नदी के किनारे वाले क्षेत्र हैं, फ्लड जहाँ पर कंपेरेटिवली ज़्यादा आ जाता है, इरोजन बहुत होने लगता है, उन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए ये प्रोग्राम चलाया गया था। तो इसको ये थोड़ा सा आप लोग याद रखना कि स्पेशली रिवर रिलेटेड वाले जो क्षेत्र हैं, बाढ़ वाले जो रीजन्स हैं, वहाँ कर उसके लिए ये बनाया गया है। पिजन पी, अरहर की दाल, तुअर की दाल जो अक्सर हम लोग कहते हैं, वो है ये। क्वेश्चन आ सकता है भारत में कौन सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है, तो उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश, फिर वेस्ट बंगाल। एटलीस्ट ये तीन तो तुम्हें याद रखने हैं, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ बता रहा हूँ, ध्यान रखना, ठीक है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, बहुत सारे इसमें जो है आपको प्रोटीन वगैरह, जिंक, आयरन, मैग्नीशियम सब कुछ मिलेगा। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर इंपोर्टर भी है और लेग्यूम क्रॉप है, मतलब ये फलीदार फसलें हैं, तूर कहते हैं इसको अपन। इसके साथ साथ ये एक तरह से आप इसको बोल सकते हो कि ये खरीफ की तरफ जाएगा ये, ठीक है। मतलब नॉर्मली हम ये कह सकते हैं कि रेनी सीज़न जो है, रेनी सीज़न उससे संबंधित है। हालांकि अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन लोग चेंज भी कर लेते हैं, लेकिन लग सकता है रेनी सीज़न में। उसके बाद में आगे यदि हम लोग देखेंगे, मतलब उसके बाद भी यदि जाएगा तो ये पोस्ट रेनी सीजन के में आप लगा सकते हो, बट ज़्यादातर ये खरीफ की तरफ हम इसको ले जा सकते हैं लेग्यूम्स को।
आगे बढ़ेंगे हम लोग। बेड वाटर बेसिन के बारे में पूछा जा सकता है कि बेड वाटर बेसिन कहाँ है। तो भाई सीधी सी कहानी, बेड वाटर बेसिन जो डेथ वैली में जो डेजर्ट एरिया वाला है, ये हम लोग जाएंगे नॉर्थ अमेरिका में। कहाँ जाएंगे हम लोग? नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका के रीजन में जाना पड़ेगा, यूएसए में जाना पड़ेगा, यूएसए में कैलिफोर्निया में जाना पड़ेगा, डेथ वैली नाम के डेजर्ट में जाना पड़ेगा, और वहाँ पर आपको ये मिलेगा lake, ephemeral lake. Ephemeral lake मतलब वो जो जिसका कोई कनेक्शन नहीं होता किसी नदी से, सलाइन भी हो सकता है ये, पर ये काफ़ी ज़्यादा पानी जब इसमें बारिश वगैरह के कारण मान लो भर गया तो एक लंबे समय तक ये पानी को रख नहीं पाता, कभी-कभी एक साथ बस्ट हो जाता है तो ये पूरा पानी जो है पूरा फैल के बाढ़ भी आ सकती है। तो ये कई बार इतना ज़्यादा बड़े भी हो सकते हैं, हरिकेन वगैरह भी यहाँ से ट्रिगर हो सकते हैं। सो एंडोरिक बेसिन जो है, एंडोरिक बेसिन का मतलब वही है कि एक तरह से आप ये कह सकते हो कि अपने आप में आ, सलाइन एरिया भी आप बोल सकते हो, थोड़ा सा लवणता युक्त। उसके बाद में नॉर्मली यदि हम लोग कहें कि वाटर अंदर जा सकता है लेकिन बाहर नहीं निकल सकता, कोई सोर्स नहीं है बाहर निकलने का पानी, फिर वो इकट्ठा होता रहता है और फिर जब वो एक साथ बस्ट हो जाता है। डेथ वैली के इस रीजन में ये मिलेगा बेड वाटर बेसिन, यह याद रखना। एफेमरल लेक आपको मैंने बता दिया है कि थोड़ी देर के लिए वो flooded for the short period of time during year but may not hold water for several years. और यदि ज़्यादा बारिश हुई तो इस चीज़ में आप कई बार देखते हो वो फ्लड वगैरह भी ला सकता है। इसके बाद में बट वो शॉर्ट टाइम की फ्लडेड है, है ना, ये चीज़ याद रखना। बस डायरेक्ट ये कभी-कभी आ सकता है कि बेड वाटर बेसिन कहाँ पर है, तो थोड़ा सा इसके बारे में आप लोग पढ़ के रखना। नेक्स्ट वन है सिंहभूम क्रेटन। अब क्रेटॉन क्या होते हैं, तो क्रेटॉन एक्चुअल में वही है, रॉक है, बेस है, मतलब जो हमारा क्रस्ट होता है उसी का पार्ट होता है। जैसे प्लेट्स कैसी होती हैं, तो हमारा सिंहभूम क्रेटन मतलब ये झारखंड वाला जो पार्ट है, ओल्ड पार्ट होता है, स्टेबल पार्ट होता है, पुराने रॉक्स होते हैं इसमें। ऑफकोर्स पेनिनसुला का पार्ट है तो अब तो हम कहेंगे ही, लेकिन याद रखना क्रेटॉन मतलब ये प्लेट की तरफ आप जा सकते हो, लेकिन प्लेट एक्चुअल में नहीं होता, प्लेट से और आप कह सकते हो पुराना एक तरह से लिथोस्फीयर का हिस्सा है, रॉक का पार्ट है ये, काफ़ी ओल्ड पार्ट होते हैं ये, स्टेबल होते हैं, ज़्यादा भूकंप वगैरह क्षेत्र देखे नहीं जाते हैं इसमें। सो इस चीज़ अभी देखो काफ़ी पुराना मतलब समय पहले बना हुआ है, तो एटलीस्ट मैंने आपको बस इसलिए बताया कि थोड़ा सा याद रहे। इसके बाद में यहाँ पर आपको वोल्केनिक सेडिमेंट्री रॉक्स भी देखने को मिलेंगे, मतलब इग्नियस पुराने रॉक्स भी देखने को मिल सकते हैं। तो सिंहभूम शब्द को जो है याद रखना, ये झारखंड से संबंधित है। इसके बाद में इसको पढ़ना, इसको स्टडी करना, आपको पता है कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हमें टेक्टोनिक मूवमेंट्स इससे पता लग जाते हैं, पुरानी अर्थ की हिस्ट्री समझ में आ जाती है, बहुत सारे इसके सिग्निफिकेंस अपनी जगह है। कीरू हाइडल प्रोजेक्ट को याद रखना है। कीरू हाइडल प्रोजेक्ट जो है चेनाब रिवर पर मिलेगा जम्मू कश्मीर में, ये महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको थोड़ा सा आप लोग याद रखें। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश आसपास के राज्य जो हैं इससे बेनिफिट करेंगे। अब चेनाब रिवर आपको मालूम है कि ये इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी है। चेनाब रिवर कहाँ से शुरू होती है, तो उसके लिए हिमाचल प्रदेश जाना पड़ेगा, बड़ा लाचला पास जाना पड़ेगा। बाकी तो आप मेरे मैप की क्लास में सारी चीज़ पढ़ चुके हो।
इसके बाद में ग्रीन क्लाइमेट फंड के बारे में पढ़ो। अब ये न्यूज़ में था कि गोवा में जो है अवेलेबल हुआ है, मतलब गो, गो, गोवा में जो है एक इनिशिएटिव के थ्रू जो है यहाँ पर ग्रीन फंड के तहत थोड़ी बहुत फंडिंग एक तरह से आप कह सकते हो कि मिली हुई है। यहाँ पर ये न्यूज़ थी कि Goa become the first state to get the World Bank backed sub national climate resilient green fund. ठीक है, अब ग्रीन क्लाइमेट फंड जो है ये 2010 में आया था। कॉन्फ्रेंस ऑफ climate change जो United Nation framework on convention on climate change वाली U N F triple C, ये कोई वाटर के लिए नहीं है, मतलब ये उधर मत चले जाना कहीं आप, जिसमें हम लोग नहीं कहते हैं कई बार कि ये तो जो है अभी बॉन कन्वेंशन के तहत है, नहीं, ये climate change वाले कन्वेंशन के तहत है। ये 2010 मतलब कानकुन में, ये मैक्सिको में जब वो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ हुई थी तब ये उस समय के सी ओ पी में जो है लागू किया गया था। उसके पहले हालांकि चर्चा तो कोपनहेगन में शुरू हो गई थी, लेकिन ठीक है। सो ग्रीन क्लाइमेट फंड के बारे में याद रखना, ये कुछ नहीं, climate change से संबंधित जो लोग प्रयास कर रहे होते हैं उसको ये फंड देने का प्रयास कर रहा होता है। स्पेशली लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ में, स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग कंट्रीज़ में, जो, अ, एक तरह से डेवलपिंग नेशंस हैं, अ, स्पेशली जो climate change से ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं उनको या उनसे संबंधित इनिशिएटिव्स के लिए दिया जाता है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा जो है अपने को याद रखना है। अब इसके बाद में आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक भैया सॉफ्ट सेल टर्टल को भी याद रखना, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और स्पेशली ये हमारे चंद्रगिरी रिवर बेसिन वाले रीजन में भी जो है, अ, देखने को मिला। वहाँ पर ताल कावेरी wildlife sanctuary है कर्नाटक डिस्ट्रिक्ट में, उसके आसपास भी ये क्षेत्र देखने को, मतलब अब सीधी सी कहानी है, रिवर तो अब एक राज्य में तो देखने को नहीं मिलेगी, तो वहाँ से ये कर्नाटक से केरला की ओर आ रही है। सो पेरुमपुझा रिवर भी कहते हैं हम लोग, केरला में भी फ्लो है, कर्नाटक में भी फ्लो है, वहाँ पर आपको ये सॉफ्ट सेल टर्टल मिला है, जो कि आप इसको ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद में आगे बढ़ेंगे हम लोग। पर्पल फ्रॉग को भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। पर्पल फ्रॉग वेस्टर्न घाट्स में एंडेमिक है। ये कुछ स्पीशीज़ हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। अब ये क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि एंडेंजर्ड है, खतरे में है, ध्यान रहे वेस्टर्न घाट्स की तरफ आपको जाना पड़ेगा। इसके बाद में, अ, सिपाही जाला wildlife sanctuary त्रिपुरा में है, ये कि अपने को याद रखना है। क्लाउडेड रिपर्ट के लिए फेमस है त्रिपुरा, आपको पता है कहाँ पर है, इस चीज़ को अपने को ये भी याद रखना है। सवाना रीजन आपको मालूम है, सवाना, जी हाँ, तो सेराडोस और कटिंगास कैंपोज ये हम कहाँ पढ़ते हैं, तो tropical grassland South America Brazil में हमें जाना पड़ेगा। ठीक है, इसके बाद में, अ, यमुना को रेजुविनेट करने के लिए अब जो है एक हाई लेवल कमेटी बनी है ताकि हम लोग उसके फ्लड प्लेन्स डिमार्केट कर सकें कि कहाँ कहाँ तक बाढ़ आ सकती है, ताकि, अ, डिज़ास्टर के समय हम बचाया जा सके, इंक्रोचमेंट बचाया जा सके, लोग जो है यहाँ पर अतिक्रमण न करें, गंग यमुना रिवर को थोड़ा सा और संभाला जा सके। सो बहुत सारी चीज़ें हैं, ये मेंस ओरिएंटेड टॉपिक है, PDF से इसको पढ़ना होगा, ज़्यादा इसमें डिटेल की आवश्यकता नहीं है।
इसके बाद में एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, क्लाइमेट और क्लीन एयर कॉन्फ्रेंस 2024। भैया याद रखना है ये शॉर्ट लिव क्लाइमेट पोल्यूटेंट जो होते हैं कि वायुमंडल में जो कम समय के लिए रहते हैं, कम समय मतलब ये कम समय ही है, 12 साल 15 साल, नहीं तो कुछ तो हज़ारों साल लेते हैं रहते हैं। तो शॉर्ट लिव पॉल्यूटेंट्स को ध्यान में रखने के लिए, उन पर थोड़ा सा काम करने के लिए कि उन पर जो है हम लोगों को उतना उत्सर्जन कम हो, तो एक कॉन्फ्रेंस हुई है जिसे international collaboration to phase out short lived climate pollutant कह रहे हैं। ये एक एनुअल मीटिंग होती है, जी हाँ, जो कि 160 देशों के बीच में है। और इसमें एक चीज़ ये आ सकती है कि कौन-कौन से शामिल हैं, black carbon, methane, tropospheric ozone, ये, ये सब लोग सब्सटेंसेस इसमें शामिल हैं। इस चीज़ को अपने को ध्यान रखना। तो कल को ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि climate and clean air conference किस चीज़ के लिए होती है, तो शॉर्ट लिव पॉल्यूटेंट्स के लिए होती है, ठीक है, ये उसके सोर्सेज हैं। अब एक चीज़ और है, एक एनर्जी चार्टर ट्रीटी है, एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है एनर्जी चार्टर ट्रीटी। अब एनर्जी चार्टर ट्रीटी स्पेशली जब भी कभी सुन लो तो यूरोप के सुनना कि ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, स्पेशली यूरोपियन रीजन में ये एग्रीमेंट कोलैब किया गया था, जहाँ पर ये कोशिश की गई थी कि हम जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उसको कम उत्सर्जन करेंगे। तो इसमें भी बात हो रही है कि जो यूके है, फ्रांस है, जर्मनी, स्पेन है, नीदरलैंड, ये pulling out of the energy charter treaty, मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि इट, मतलब ये एक तो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा तो एटलीस्ट याद रखना कि ये फॉसिल फ्यूल से संबंधित है, और ये लीगल एक्शंस भी ले सकता है उन सरकारों पर जो कि इसके अकॉर्डिंग बात नहीं सुनेंगे। तो, तो इसमें अब जरा ये चार देश जो थे वो न्यूज़ में थे। इसके साथ साथ इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछा जा सकता है कि 1991 ब्रुसेल्स याद रखना। उसके बाद में आपसे ये भी बात की जा सकती है कि जो है कहाँ कहाँ पर जो है सिग्नेटरीज, तो लगभग ये यूरोपियन यूनियन स्पेशली याद रखना, और एनर्जी जो कम्युनिटी है यूरोपियन की उसको साथ में रख के ये देशों ने जो है इसमें शामिल हुए थे। तो अब न्यूज़ जो थी वो ये थी कि यूके के साथ साथ फ्रांस और स्पेन, नीदरलैंड जो है ये अब धीरे से एनर्जी चार्टर ट्रीटी के आसपास थोड़ा सा मतलब दूर होने की सोच रहे हैं। सो इसलिए थोड़ा सा जो है ध्यान रखना। अब ये कई बार कॉन्टेक्स्ट न्यूज़ में नहीं मिलेगा तुम्हें, लेकिन ये, ये काम की चीज़ मिल सकती है कि एनर्जी चार्टर ट्रीटी क्या है, कहाँ से आई, ये सारी चीज़ें, ठीक है। इसके बाद में बनिहाल संगलदन रेलवे लाइन अपने लिए चर्चा में है, इसको आपको यहाँ आना पड़ेगा जम्मू कश्मीर लद्दाख के रीजन में। यहाँ पर कहाँ से कहाँ तक आपको पता होना है, तो ये बनिहाल दिखाई दे रहा है और ये संगलदन दिखाई दे रहा है, तो एटलीस्ट पता हो यहाँ पर कि भाई कहाँ है, क्या है, ये कहाँ पर है, एटलीस्ट तो जम्मू कश्मीर में एटलीस्ट याद रखें आप। चलो बनिहाल तो सबको पता होगा, संगलदन ये नाम अपने को याद रखना है। एक्चुअल में ये उधमपुर से बारामूला रेल लाइन जो है उस प्रोजेक्ट का हिस्सा है, ठीक है, उसके चक्कर में जो है ये न्यूज़ में थी। उसके बाद में ये सब बता दिया है कि ऑपरेशनल कौन सा है, कौन इनॉग्रेटेड हो चुका है, कंप्लीशन किसका हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें। अब इसमें ना कई बार क्या हो सकता है, ये न्यूज़ आ सकती है कि काजीगुंड कहाँ है, ठीक है, संगलगंड कहाँ है, तो इस चीज़ को अपने को याद रखना, दुग्गा रीजन कहाँ है, रियासी तो आपने सुना ही होगा लिथियम वगैरह के लिए। तो ये ऐसे प्लेसेस ज़रा थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, क्योंकि न्यूज़ कुछ और है और कहीं से कहीं कुछ और पूछा जा सकता है। सितवे पोर्ट पूछ सकते हैं ये लोग कि भाई सितवे पोर्ट कहाँ है, तो सितवे पोर्ट म्यांमार में है। किस नदी पर है, कालादन रिवर पर। ये प्रोजेक्ट चल रहा है, हम लोग कनेक्टिविटी बन जाए प्रॉपर, कि मतलब इंडिया और म्यांमार के बीच में जो पोर्ट की कनेक्टिविटी उसको बनाना है हमें, और फिर इधर से हम लोग एजवाल वगैरह मतलब इधर भी मिजोरम की तरफ भी जा सकते हैं। तो इस प्रोजेक्ट के तहत तो एक तो रिवर आ सकती है कालादन रिवर जो है, तो एक तो एग्जाम में ये पूछ सकता है कि भैया कालादन रिवर जो है वो कहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, तो एटलीस्ट याद रहे कि स्पेशली हम लोग म्यांमार और इंडिया को कनेक्ट करना चाह रहे हैं, सबसे पहली बात। दूसरी बात, ये एक ऐसी रिवर है जो मिजोरम और म्यांमार के बीच में आपको देखने को मिलेगी। मिजोरम और म्यांमार, मिजोरम अपना राज्य हो गया, म्यांमार देश हो गया दूसरा, ये अपने को याद रखना है। कौन सी रिवर है, कालादन रिवर, ठीक है, भूलना नहीं है बिल्कुल भी। इसके बाद में अटलांटिक राइट वेल्स को भी आप पढ़ सकते हो, वेल्स एटलीस्ट याद रखें आप लोग, राइट वेल क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, इतना आप पढ़ें तो भी काम हो जाएगा। उसके बाद में इनमें थोड़ा सा न्यूज़ में था कि ये थोड़ी छोटी होती जा रही हैं, मतलब ब्रीडिंग के अकॉर्डिंग वगैरह, बट ठीक है, अभी फ़िलहाल अपने को ये इसकी स्पीशीज़ की स्टेटस भी पता हो जाएगी तो भी काम हो जाएगा। एक जियो इंजीनियरिंग टेक्निक आई है, stratospheric aerosol intervention. Geo engineering का मतलब ये है कि हम टेक्निक यूज़ करते हैं ताकि हम climate change वगैरह से थोड़ा सा निजात पा सकें। तो इसमें हम क्या करते हैं कि ऊपर जाकर स्ट्रेटोस्फीयर में, वायुमंडल में हम लोग जो हैं कुछ large quantity of tiny particles डालते हैं, रिफ्लेक्टिव, चमकदार, जो परावर्तन कर सके सूर्य को, तो सूर्य को आ, सूर्य की किरणें थोड़ी सी कम आ सके पृथ्वी पर। अब आपने पार्टिकल जो है उससे टकराएगी सूर्य की किरणें और वापस रिफ्लेक्ट हो जाएगी, तो इनकमिंग रेडिएशन थोड़े कम हो जाएंगे, तो गर्मी थोड़ी कम हो जाएगी, तो कूल डाउन कर सकते हैं हम अर्थ को। किसको स्प्रे कर रहे हैं हम लोग, कौन से पार्टिकल्स हैं, तो ये एग्जाम में आ सकता है। सल्फर डाइऑक्साइड, कैल्शियम कार्बोनेट, इससे वापस वाइट कलर जो है एल्बिडो बढ़ा देगा ये। तो इसके कारण जो है आप ये कह सकते हो कि स्ट्रेटोस्फीयर से जब सूर्य वापस चला जाएगा, सूर्य की किरणें, तो थोड़ा सा कूलिंग इफेक्ट आपको देखने को मिल सकता है। इसके बाद में स्लॉथ बियर भैया याद रखना, ये भारत में मिलता ही है, नॉर्थ इंडिया में मिलेगा, नॉर्थ ईस्ट रीजन में मिलेगा। इंडेंजर्ड स्पीशीज़ की जगह इसको याद रखना, वल्नरेबल की तरफ है ये। वो एक हिमालयन ब्राउन बियर जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। साइट्स के भी अपेंडिक्स वन में आता है, wild life protection act schedule one में आता है, इस चीज़ को अपने को याद रखना है, भूलना नहीं है स्लॉथ बियर को। इसके बाद में बायोट्रिक करके पूछा जा सकता है कि बायोट्रिक क्या है, तो बायोट्रिक भी अच्छे से याद रखना है कि बायोट्रिक जो है अपने लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। ये बायोट्रिक जो है स्पेशली एक ऐसी टेक्नोलॉजी है, स्पेशली वेस्ट मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी, सबसे बेसिक चीज़ अपने को याद रखना है, और प्रोसेस ऑफ पायरोलिसिस पर निर्भर करती है। पायरोलिसिस क्या है, इसमें आपको याद होगा कि हम ऑक्सीजन की कमी के क्षेत्र में हाई टेम्परेचर पर जो बायोमास है, जो ये भार है, उसको हम लोग जला देते हैं, उससे फिर जो ऑक्सीजन की कमी में जलाते हैं, मतलब ध्यान रखना एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, फिर उससे जो भी राख वगैरह निकलती है तो एक तो वो यूज़ हो जाती है खेतों में, और ये अलग इस चीज़ पे हम पढ़ते हैं, तो उसी प्रोसेस पर ये बेस्ड है बायोट्रिक। तो कल को एग्जाम में आता है कि भाई बायोट्रिक किसके लिए यूज़ कर रहे हैं हम, तो वेस्ट मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी है ये, बायो ऑयल बनाती है, सिनगैस बनाती है और ये फर्टिलाइज़र बनाती है। ये तीन चीज़ जो है इससे बनेगी, ये काम की चीज़ें ध्यान रखना। जो सिंथेसिस गैस है, बायो ऑयल है, ये तो जो है हम लोग इनका इस्तेमाल कर ही सकते हैं, लेकिन एग्रीकल्चर में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। तो जो कुकिंग फ्यूल्स हैं होम में, या एक तरह से जो कह सकते हो कि सॉइल फर्टिलिटी को बढ़ाना यदि है, तो ये सब टेक्नोलॉजी यूज़ की जा सकती है। तो ऐसा एटलीस्ट याद रखना, एग्जाम में आ सकता है। कजाकिस्तान न्यूज़ में है भैया, ध्यान रखना, एटलीस्ट अपने को पता हो किससे लगा हुआ है, रशिया से लगा हुआ है, तो उधर चाइना से, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक है, अच्छे से याद रखना, ये काम की कंट्री है। अस्ताना इसकी कैपिटल हो जाएगी। फिर है पंदरम आइलैंड्स। अब पंदरम आइलैंड हमें लगता है कि कुछ आइलैंड होगा, लेकिन लक्षद्वीप में पंदरम ये आइलैंड्स वो होते हैं जिनमें लैंड ऑनरशिप होती है। मतलब eighteen eighty, eighteen eighty four में पंदरम लैंड जो वो लैंड को कहा जाता था, वो उन, उन ज़मीन को कहा जाता था जिसमें कोई किसी को यदि हैंड ओवर किया और उसने चालीस साल तक उसको संभाला है तो उसको ओनरशिप दे दी जाती थी। तो पंद्रम लैंड इस ये शब्द से फेमस है लक्षद्वीप में, थोड़ा सा याद रखना, इसको लेकर चर्चा में था ये। कोसी रिवर सबको पता है, गंगा पढ़ते हैं तो हम फिर कोसी पढ़ते ही पढ़ते हैं, नेपाल से आ रही होती है, सोर ऑफ बिहार कहते हैं, तमुर कोसी, सप्तकोसी, ऐसे नाम हम लोग अक्सर पढ़ते हैं। ध्यान रहे जब भी मैं गंगा रिवर पढ़ाऊँगा इंडियन Geography में, अभी शाम को चल ही रहा है, आप जो है आराम से वहाँ पर आकर पढ़ सकते हैं। इसके बाद में लेक लफनीग आपको पता होना चाहिए कि कहाँ है ये, तो ये लफनीग आपको नॉर्थ आयरलैंड मतलब यूरोप में जाना पड़ेगा, इधर वहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके बाद में अल्बानिया का कैपिटल पता हो, तिराना, बेसिक है, कौन सा सागर लगा है, एड्रियाटिक सागर, इस चीज़ को भी आप लोग ध्यान रखें। सात दिन का ट्रायल है, इसका ज़रूर इस्तेमाल करें, नीचे लिंक है। बाकी सब्सक्रिप्शन के लिए कोड आपको सबको पता है, S G Y T one zero. Thank you so much.